दोस्तों, एक और kundli analysis मैं करने जा रहा हूँ। यह वृश्चिक लगन की कुंडली बनती है। राशि इनकी मिथुन राशि बनती है। शनि की महादशा चल रही है जो 2034 तक चलेगी। शनि की महादशा इनकी तीसरी दशा है, जो संकटों से, विकटों से, दिक्कत समस्याओं की दशाएँ चल रही है। तीसरी दशा हमेशा थोड़ा कष्टकारी रहती है। थर्ड हाउस और फोर्थ हाउस का मालिक है। थर्ड हाउस मेहनत का मालिक है। चौथा सुख भाव और लग्जरी का मालिक है। शनि स्वग्रही होकर अपने ही भाव में बैठा है तो सस नामक पंच महापुरुष राजयोग भी बनाता है, लेकिन चौथे भाव में शनि मन को पीड़ित करता है। बात करता हूँ शादी जीवन के बारे में, इनके मैरिज के बारे में। शादी का मालिक बारहवां होकर बैठा है अपने से। शुक्र छः आठ का संबंध षडाष्टक बना रहा है, लेकिन स्वग्रही बैठा है, मतलब बाहर शादी हो सकती है, अपने जन्म स्थान से दूर शादी होने के योग हैं। ईगो से शादी में दिक्कत समस्याओं का टकराव रह सकता है। शुक्र राहु की युति से love marriage में ब्रेकअप, love marriage टूट जाएगी। शादी के योग इनके 2023 से ही बने हुए हैं, 2025 के बीच में इसमें शादी इनकी हो जानी चाहिए। 2025 तक शादी इनकी हो जाएगी। शादी के योग वैसे 2021 में भी बना था, love marriage के चांसेस थे, लेकिन काफ़ी दिक्कत समस्या इनको झेलनी पड़ी होगी। 2023 से शुरू है, 2025 तक इनकी शादी लाइफ सेट हो जाएगा, लेकिन डिवोर्स नहीं होगा, तलाक नहीं होगा, क्योंकि गुरु अपनी सातवीं दृष्टि से सप्तम भाव को देख रहा है, जो शादी जीवन को अच्छा भी करता है। लेकिन सूर्य ईगो हाउस, ईगो लगन में बैठकर ईगो देने की वजह से दिक्कत समस्याओं का सामना इनको करना पड़ सकता है। करियर की बात करूं तो शनि का पूर्ण दृष्टि दसम भाव पर है। शनि केतु रुकावट डालते हैं बार बार। शनि की तीसरी दृष्टि केतु पर होने से रुकावटों का सामना करना पड़ता है। टेंथ हाउस का मालिक लगन में ही बैठा है, गुरु के साथ बैठा है, जो गवर्नमेंट job व एमएनसी कंपनी के अंदर job दिखाता है। शनि के त्रिकोण चंद्र के साथ होने के कारण कर्म में बार बार, करियर में बार बार बदलाव आने की स्थिति बनती है। बात करता हूँ स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत समस्याओं का। केतु इनके सिक्स्थ हाउस में होने के कारण ऑपरेशन की स्थिति दिखाता है, पेट से संबंधित ऑपरेशन हो सकता है। गुरु इनके लगन में बैठा है, सूर्य के साथ है, अपेंडिक्स का ऑपरेशन दे सकता है। यहाँ पर चंद्र भी एट्थ हाउस में बैठा है, जो इनको stress, over thinking, mental stress, depression, बार बार एक ही चीज़ को सोचना, ये दिक्कत समस्या चंद्रमा इनको दे सकता है। माता का भी स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत समस्याएं हो सकता है, पैर और कमर में दर्द रह सकता है। बुध और केतु का संबंध आमने सामने होने की वजह से स्किन से रिलेटेड इश्यूज भी हो सकते हैं। चंद्रमा पीड़ित है, चंद्रमा का उपाय जरूर करें। केतु हर कार्य में रुकावट जरूर डालेगा। उपाय बता देता हूँ, वो उपाय जरूर करें। सूर्य को जल देना है, सूर्य को जल देने से आपका ईगो सेटिस्फेक्शन होगा और सेल्फ रेस्पेक्ट आपको मिलेगी और आपके पार्टनर के साथ भी दिक्कत समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ करें, क्योंकि आपका मंगल ग्रह नीच का होकर भाग्य भाव में बैठा है, तो भाग्य में आप जितना सोचते हो उतना आपको नहीं मिल पाता है। नमक के पानी से नहाएं ताकि आपकी रुकावटें दूर होगी।
रात को ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने से चंद्र ग्रह भी आपका बैलेंस होगा। हो सके तो मून स्टोन धारण करें, क्योंकि चंद्रमा आपके भाग्य का भी मालिक है और अपने से बारहवां होकर बैठा है तो भाग्य आपको कोसों कोसों साथ नहीं देता है। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको भी अपनी kundli analysis करवानी हो तो डिटेल जरूर शेयर करें और मेरे व्हाट्सएप पर मैसेज करें, मैं आपको जल्द से जल्द अपनी कुंडली आप।